देखो बात करते हैं renal cell carcinoma की, इसे आरसीसी भी कहते हैं, ठीक है। ये कोई पीडियाट्रिक ट्यूमर नहीं होता, बच्चों में नहीं पाया जाता ये। ये मेल्स को अफेक्ट करता है जिनकी उम्र होती है पचास से सत्तर साल की उम्र। रिस्क फैक्टर स्मोकिंग तो होता ही है रिस्क फैक्टर हर किसी के अंदर ही। हाँ, हमें याद रखना है कि आरसीसी जो होता है ना, वो वॉन हिप्पल लिंडाउ सिंड्रोम के अंदर हमको देखने को मिलता है, क्योंकि वॉन हिप्पल लिंडाउ सिंड्रोम के अंदर क्या होता है, there are cyst and tumours in different parts of the body, ठीक है। तो पहली इंपॉर्टेंट बात तो यही होती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात होती है कि जो आरसीसी होता है वो ओरिजिनेट होता है पीसीटी से। पीसीटी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। इसके टाइप्स में एक टाइप है जो मोस्ट कॉमन है, उसे कहते हैं हम CCC, clear cell carcinoma. इसकी खासियत क्या होती है कि सेल्स आर पॉलीगोनल, पॉलीगोनल का मतलब कुछ ऐसा, and filled with lipids and carbohydrates, ये भी खासियत है इसकी। RCC renal cell carcinoma can invade renal vein. If in, if it invades renal vein on left side, it can lead to varicocele. अब ये बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि आरसीसी जो है वो कैंसर है, और अगर ये लेफ्ट साइड के रीनल वेन को अगर ये इन्वेड करता है तो it can lead to varicocele. Alright, RCC can also invade the interior sorry inferior vena cava via the renal veins. चलो ठीक है, मान लेते हैं ये बात भी। Through hematogenous spread, it can cause metastasis to the lungs and bones. All right. Triad देखने को मिलता है, हेमेटूरिया देखने को मिलता है, फ्लैंक पेन और पैल्पेबल मैस। ये क्या है? ये ट्रायड है जो कि आरसीसी में देखने को मिलता है। फ्लैंक पेन हो गया, हेमेट्यूरिया हो गया और पैल्पेबल मैस हो गया। आरसीसी के साथ एक पैरानियोप्लास्टिक सिंड्रोम एसोसिएटेड होता है। ये पैरानियोप्लास्टिक सिंड्रोम सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात तो ये कि ये पॉलीसाइथीमिया वेरा कोज करा सकता है। कैसे? क्योंकि ट्यूमर जो होता है वो सीक्रेट करता है एरिथ्रोपोइटिन, और ये एरिथ्रोपोइटिन कोज करा सकता है क्या? पॉलीसाइथीमिया। सिर्फ एरिथ्रोपोइटिन ही नहीं, ये जो हमारा आरसीसी है वो पैराथायरॉयड हार्मोन रिलेटेड प्रोटीन या एक तरीके से कह लो पैराथायरॉयड हार्मोन भी रिलीज करता है, तो उससे क्या होगा? हाइपरकैल्सीमिया देखने को मिलेगा। इसके अलावा और हम बातें करें तो ये यही नहीं रुकता है, it can also produce ACTH.
तो एसीटीएच प्रोड्यूस होगा तो कोर्टिसोल ज़्यादा रिलीज़ होगा, कोर्टिसोल ज़्यादा रिलीज़ होगा तो कुशिंग सिंड्रोम हमको देखने को मिलेगा, राइट। इसके अलावा ये भाई साहब रेनिन भी रिलीज़ करते हैं, that can lead to hypertension. तो ये इसके पैरानियोप्लास्टिक सिंड्रोम है जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ट्रीटमेंट की बात की जाए, ट्रीटमेंट की बात करें तो ट्यूमर जो होता है ये, इसका ट्रीटमेंट होता है सर्जरी। अगर ये मेटास्टाइज करता है तो इसका ट्रीटमेंट होगा क्या, इम्यूनोथेरेपी विद, ये क्या लिख रखा है मैंने, A L D E S leukin, हाँ तो इसके साथ इसकी इम्यूनोथेरेपी की जा सकती है। इसके अलावा आरसीसी जो होता है वो रेजिस्टेंट होता है किससे, रेडिएशन से, तो इसे ट्रिपल आर भी कह सकते हैं कि आरसीसी महाराज रेजिस्टेंट होते हैं रेडिएशन थेरेपी से और कीमोथेरेपी से। अब बात करते हैं विल्म ट्यूमर, ये बच्चों वाला ट्यूमर होता है, इसीलिए इसको कहते हैं नेफ्रोब्लास्टोमा। किस उम्र में देखने को मिलता है मेनली, ये दो से चार साल की उम्र में देखने को मिलता है और ये होता है एक मैलिग्नेंट ट्यूमर, ये बात भी ध्यान रखनी है हमें, ठीक है। Associated with mutation in W T मतलब Wilms tumour one and Wilms tumour two gene on chromosome eleven, ठीक है, इंपॉर्टेंट बात है। अब देखो W A ji are syndrome होता है, एक डैनी ड्रैश सिंड्रोम होता है और एक बैकविथ विडमान सिंड्रोम होता है। तो इन तीनों के बारे में हम पढ़ेंगे। तो W A ji are syndrome जो होता है वो होता है, इसके अंदर विल्म ट्यूमर वन का म्यूटेशन देखने को मिलता है। इस डब्ल्यू ए जी आर की फुल फॉर्म होती है Wilm tumour, aniridia, genito urinary anomaly, इसके अलावा रिटार्डेशन, मेंटल रिटार्डेशन, ठीक है। डब्ल्यू ए जी आर की फुल फॉर्म क्या हो गई, विल्म ट्यूमर हो गया, एनाइरिडिया हो गया, जेनाइटो यूरिनरी एनोमली हो गई और रिटार्डेशन हो गया, ठीक है। ये सब क्या होता है, इसके फुल फॉर्म होती है। डेनिस ड्रैश सिंड्रोम की बात करें तो इसके अंदर भी डब्ल्यू टी वन म्यूटेशन देखने को मिलता है, यहाँ ट्रायड देखने को मिलता है।
और वो ट्रायड के अंदर क्या क्या आता है? विल्म ट्यूमर तो आता ही आता है, इसके अलावा nephrotic early onset nephrotic syndrome देखने को मिलता है और डिसजेनेसिस ऑफ गोनेड्स देखने को मिलती है। फिर आता है बैकविथ विडमन सिंड्रोम, तो इसके अंदर विल्म ट्यूमर टू का म्यूटेशन देखने को मिलता है। यहाँ पे क्या क्या देखने को मिलता है हमें? विल्म ट्यूमर, ऑर्गेनोमेगली, मैक्रोग्लोसिया और हेमी हाइपरप्लेजिया। पता नहीं क्या चीज़ होती है ये hemi hyperplasia, I really don't know.